कि नाव पावर्फुल अंडर्स्टेंडिंग ओफ मनी सबसे पहले हम लोग आज के टॉपिक को कवर करने के लिए सबसे पहले के पैसों का इंपॉर्टन्स हम लोग समझेंगे डेफिनेशन क्या कहती है पैसे का मतलब क्या है अगर हम देखे सो अंडर्स्टेंडिंग ओफ मनी मिंस हाव मच मनी यू है अपके पास कितना पैसा है कितना आ रहा है और कहां जा रहा है बस यह चीज के उपर में यह पूरी मनी के अंडर्स्टेंडिंग है इट मिंस बिंग इन पोजीशन जब हम लोग पोजीशन में होते हैं तो मेक दब मोस्ट वड्यू है इसका मतलब है कि आपको जो प्राप्त हुआ है जो कुछ हमें मिला है उसका अधिक तम लाब उठाने की स्थिति में होना अब जो पैसा हमें मिला है उसका अधिक से अधिक लाब हम कैसे उठाब लाब कैसे उठा सकते एक तो है हमारी अभी की रिक्वार्मेंट उसमें से हम पूरा करें यह पहला लाब और उसके बाद कुछ इस तरह से पैसों को मैनेज करें कि हम अपनी फ्यूचर की जो रिक्व make the most of what you have got and it means protecting what's yours जो आपका है उसको आप कैसे प्रोटेक्ट कर दो no matter who you are, आप कौन हो और what you do, तुम क्या कर रहे हो, it's easier than you think to take control of your money. बहुत लोगों को लगता है कि ये पैसो का control मेरे से हो नहीं पा रहा है और ये बहुत मुश्किल है. अच्छा यहापर दो तरह के लोग, एक कि उनको मालूम है कि पैसे के control मेरे से हो नहीं रहा है, और दूसरे ये अधिकतर ज़्यादा लोग है, दूसरे वो ये मान के चलते हैं कि हम बहुत अच्छा control कर रहे हाला कि आता कुछ नहीं है, वो अलग बात है, कई बार हमें आता है इसका एक ब्रम होता है, इसके लिए मैं Stephen Hawking's का statement के कहता हूं कि कोई भी ज्यान जो है, वो हमारा अग्यानता है न, वो ग्यान का दुस्मन नहीं है, बहुत मस्ता बात उन्होंने कहिए Stephen Hawking's दे, अग्यानता हमारा दुस्मन नहीं है, दुस्मन क्या है मालूम है, हम इस ब्र यार मेरे को तो सब आता है लेकिन जब आप बाते बताते हो तब उनको समझ में आता है कि आज तक हम कोई इसके नहीं तो इसका मतलब है कि जो आपका है जो पैसा आप कमा चुके आपका अधीकार है उसके उपर उसकी रख्षा करना कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कौन है आप क्या करके लाएं, अपने पैसों पर नियंत्रन रखना, जितना आप सोचते हो, उससे कई गुना आसान है, जितना हम सोचते हैं, कई बार लोग एडमिट करते हैं, नहीं मेरे से बचते ही नहीं है, मुझे ज़वाई, मैं सब समझता हूँ कि मुझे पैसे बचाने लेकिन करे क्या मुझे बचता ही नहीं, यह बहुत मुश्किल है, बहुत टफ है, एक्षिल में वो टफ उतना नहीं है, जितना हम समझते हैं, इसके लिए इसको समझने की कोशिश करो, इसका मतलब है कि जो आपका है, उसकी रक्षा करना, जो हमारा है उसकी रक्षा करना, अब देखो, हमारा परिवार, हमारे बीवी, हमारे बच्चे, तो आज उनकी रक्षा करना, आज एक हमारा अधिकार है, कि हम उनकी रक्षा करें, हमारी responsibilities है, तो उसी तरह से यह जो पैशा जो हम कमा के लेके आए, बहुत महनत से हम लोग कमा के लेके आते हैं, अब यह जो पैशा म कमा के लेके आए, इसकी रक्षा करना भी सर आपी के आते हैं, और कोई इसकी रक्षा नहीं कर सकता, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, आप कौन हैं, आप क्या करते हैं, अपने पैशों पर नियंत्रन रखना, जितना आप सोचते हो, उससे कही गुना आसान है, या आसान है, बेसिक टैन स्टेप्स टू गेट स्मार्ट अबाउट यॉर मनी, दोस्तों यह जो टॉपिक है न, मैं आपको यह कहूँगा, कि पार्टी के साथ-साथ, आज का शायद यह जो टॉपिक आपको खुद को भी बहुत काम में आए, आपको भी इसका बहुत सारा फाइदा होगा, क्योंकि कई बार हम खुद भी, बले हम लोगों को सिखाए, लोगों को समझाए, लेकिन कई बार हम भी गलतिया कर लेते हैं, अबाउट मनी के मैटर में, तो वो गलतिया नहीं होगी, अगर इस चीज़ को आप अच्छे से, अगर आप, इस चीज़ को अगर अच्छे से हम समझ पाए, तो दस पॉइंट के उपर अभी हम लोग डिस्कस करेंगे, 10 स्टेप्स तो गेट स्मार्ड अबाउड यॉर मनी, आपके पैसों के लिए, जो भी इसके आगे का स्टेटमेंट मैंने आपको खा, कि इसको अधिक से अधिक बचाना, या हमने बनाय हुआ पैसा है, उसको कैसे हम बचा सके, तो दस इसके बेसिक स्टेप्स अभी हम लोग देखेंगे, सबसे पहला स्टेप, वाट्स एंड वूज बिहाइंड यॉर फिनांशल डिसीजन, आपके फिनांशल डिसीजन के लिए, क्या काम कर रहा है, और कौन काम कर रहा है, राइट, सो हमें, हमारा जो पै वाट्स एंड वूज बिहाइंड यॉर फिनांशल डिसीजन, कि हमें चेक तर, कि कौन और कैसे, हमारे फिनांशल डिसीजन कहां से आते हैं, किस तरह से आते हैं, सेकेंड तिंग है, कि अबाउट मनी, वी शूड ओर्गेनाईज, हमें इसको ओर्गेनाईज करना पड़ेग आगे बताऊंगा, आगे और clarity होगी आपको, कि ये खैना exactly क्या चाहते हैं, लेकिन इतना तो समझ में आता है, what is the meaning of organized, और्गेनाईज का मतलब है, जो चीज जहां होनी चाहिए, जिस स्थिती में होनी चाहिए, उस स्थिती में उस चीज का होना, that is the meaning of organized, हम कहते हैं अपने के working time में कौन से समय पे कौन सा काम कितना करना और कितने काम के लिए कितना समय देना, ये जिन ये वर्तक सीखते जाना पड़ेगा, तो उसी तरह से get organized about the money also, जैसे हम समय का सदूत्यों करते हैं, वैसे money का भी अच्छी तरह से उसको organize करके हम उसका सदूत्यों कर सकते हैं, त पॉंसियस हमें पता तक नहीं होता है, और खर्चे हो जाने के बाद में ऐसा सोता है, आरे यार उचुना लग गया, वो गलत हो गया, ये गलत decision लिया, वो गलत decision लिया, कुछ लोग को पैसे दीए और उसके बाद में पैसे लोट के ही नहीं आए, जब लेने को आते हैं, बहुत सोच समझ के, मेरे एक cousin भाई है, उसको घर लेना था, उसका call आया, अरे बड़े भाई आप मेरे को एक 20 लाख की मदद कर सकते हैं क्या, अब उसको मालूम है मेरा standard of living and everything, right, कि उसको सूरत में मकान लेना था, मैंने उसको बोला कि तू पहले बता तेरा क्या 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 मैंने का, एक काम करो, तुम्हें मैं एक अच्छा बंदा देता हूँ, और तुम्हें लोन पे पैसा देता, मेरे पास नहीं है, मेरे पास निकालने पड़ेंगे, अभी हो 20 लाख रुपाई इस तरह से बैंक में तो रखते नहीं हम लो, लेकिन मैं तुम्हें एक अच्छा बंदा दूगा, और इदन जन्यून इंट्रेस्ट उन से लेगा, और कोई उसका क्योंकि इंकम का थोड़ा आगे पीछे था, तो बैंक से लोन अवेलेबल नहीं हो रही थी, मैंने का कोई वात नहीं है, मैं बारा परसंट पे तुमको पैसे दिलाता हूँ, दुबारा उसक एमोशन होता है, अपना कजीन है, तो एक एमोशन होता है, एक भाव होते है, एक प्यार होता है, एक रिलेशन होता है, लेकिन जो पैसे अपने पास है, बहुत मैनत से आते हैं, और इस चीज़ का अहसास अपने को होना बहुत जरूरी है, तो बहुत ही सोच समझ के अपने क यह फैसले अपने को लेने होते हैं और फिर बाद में फिर हम रोते रहेंगे मेरे पैसे इधर डूब गया यह हो गया वो हो गया तो नो वेर यूर मनी गोस तुमारा पैसा कहां कहां पर जा रहा है पॉर्थ इंड इस शॉप स्मार्ट जो भी शॉपिंग कर रहे हो ना तो उसमें स्मार्टनेस फुरी लाओ जब भी कोई शॉपिंग हो रही है तो उस समय पर अगर कोई एक प्रॉडक्ट है जस्ट एक पुनिका टीवी था लेकिन अभी स्मार्ट टीवी आये है तो उसमें यूटूब में चला नहीं सकता था उसके अंदर में जो प्लेटवांस पे बहुत सारी चीज़े मिलती है अन्य को और भी चीज़े स्मार्ट टीवी के अंदर में तो बेटा भी पीछे पढ़ा था पप उसने एक लाख पच्छतर अजार का टीवी उसने पाइनल किया मैंने देखा साइज में भी बढ़ा है और उसके सामने एक लाख पंद्रा अजार का टीवी साइज मुझे भी ऐसे बैडरूम के हिसाफ से मुझे लगा कि नहीं वह जो साइज है वह बैडरूम साइज से सोच रहा हूं कि यार मुझे जरूरत नहीं है इस चीज की मैसूस कर रहा हूं कि कि इतने बड़े साइस के टीवी की जरूरत कर लो एक लाख पंद्रा हजार का भी बहुत बढ़ा है अभी इन चीज तो पता नहीं है बट काफी बढ़ा है तो वहां पर मैं यह सोच रहा हू कि जो भी साथ हजार रुपए पचपन साथ हजार रुपए जो भी बचाए हूँ ड़ी जब भी कोई सेलिंग हो रही है जब कुछ आप परचेस करने के लिए आप जाते हो तो उस समय पर यह थोड़ा ध्यान अपने को रखना है क्योंकि हमारी मैंनत के पैसे कहीं पर भी फ पड़ीघ आपने पोड़ी पैसे कहां पर हम लोग बचा सकते हैं और प्लोग रख सकते हैं जो आपका डायस को रिव्यू करो और उसको रिड्यूस करो रिव्यूस मतलब अगर उसको पहीं और कम परसंटेज के अंदर में अगर अजकर तो बैंक इस तरह से लोग बदल सकत तो वहां करके अगर परसंग दो परसंग का पड़ जाता है लेकिन चेक करना सब चार्जीज वग्यरे और या तो फिर उसको रिडियूस कर सकते हो आपकी इंकम बढ़ाके आप उसको रिडियूस कर सकते उस डैप को तो वो चीज हमने जल से जल हमने करनी चीजिए छटी पिटल रिपोर्ट यह बहुत बड़ी चीजिए हमेशा सी आम नॉट टॉकिंग ओंली अबॉट बैंक का क्रेडिट रिपोर्ट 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 का मतलब यह है कोई भी बंदा आख बन करके आपको अगर पैसों की जड़ूत पड़े आख बन कर कि आपको देने के लिए उत्या हो आज इसको कहते हैं क्रेडिट रिपोर्ट देखो मैंने कजिन ब्रदर की बात की मेरे और भी कजिन ब्रदर्स है और वो कजिन ब्रदर्स जो है वो अगर मेरे को काश माकते तो मैं शायद 20 लाग रुकर उनको देवी देता है तो और आपका जो रिपोर्ट है स्वच और साबसुफरा होना चाहिए कोई भी व्यक्ति ये कहे देना चाहिए आपका नाम आयगो नहीं यार पैसे के मामले में यह बंदा बढ़ा प्रफेक्ट यह कैसे किया जाना चाहिए इस तरह से किया जाना चाहिए वह आपको सोचना है इस विश्वय में मैं भी कुछ पॉइंट बताऊंगा आगे और आपको भी सोचना है इस पॉइंट के उपर में लिख के रखो अगर जरूरत है तो कि यह पॉइंट को हम क्या करने से कौनसी छोटी-छोटी गलती हम कर लेते हैं जिसकी वजह से कई बार क्या है न किससे पै 2030,000 लिए उसके बादने वह भूल गए फिर मुझे याद दिलाना पड़ा और मुझे याद दिलाना पड़ा और उउन्होंने दे भी दिנס तो यह जो मुझे याद दिलाना पड़ा यहां पर उनका रिपोर्ट खराब हो गया, यहां पर उनका क्रेड़िट रिपोर्ट जो यह डेबिट में चला, तो मैं सुलता हो यह लैथार जी का आद्मी है, यार, मनी के मैटर में, इसके पास है न, व्यावार करने के लिए, पैसो का देना पड़ेगा जो टाइम मैंने कहा है उस टाइम के उपर ने उसका पैसा चुका देगा अगर ना चुका पाऊं तो कम से कम कब विवस्ता कर सकता हूं और अगली डेट मैं तुमको यह दे रहा हूं और यह डेट फिल नहीं होगी यह मेरा वाधा और फिर बाद में निवा तो यह अभी आपको सोचना है इसके उपर तो बहुत लंबा चौड़ा लेक्शर हो सकता है बट क्रेडिट रिपोर्ट को हमेशा खाली बैंक की नजर से मत देखो बहुत दार हम लोग देखते हैं कि मेरा बैंक का क्रेडिट रिपोर्ट नहीं आपका मार्केट आपका आज आप जहां पर उठते बैठते हों हर जगह पर आपका क्रेडिट रिपोर्ट आपको बिल्ट करते जाना है यह बहुत बड़ी ताकत है बहुत बड़ी ताकत है साथवी चीज़ है सेव यॉर क्यूचर सेव और यॉर क्यूचर आपके भविश्य के लिए हमें पैसा सकते हैं आप शेर कर सकते हैं यह चीज़ें पार्टी के साथ में शेर करोगे ना पार्टी को भी अच्छा लाइगा उसको लेगा यह खाली पॉलिसी बेचने के लिए नहीं आता लेकिन पैसों की सही अंडरस्टेंडिंग मेरें को समझाने के लिए आपर आपके भविश्य के जो फ्यूचर गोल्स है राइट वो चीज़ के भी गोल गोल क्लियर होने चाहिए उपर वाला पॉइंट और नीचे वाले पॉइंट में फरक है उपर क्या लिखा है सेव यूर फ्यूचर सेव और यूर फीचर भविश्य के लिए मुझे पैसे बचाना है आठ वे प्लान होना चाहिए स्पेंडिंग प्लान शुड़ नौट और वेल्म यॉर गोल्स है आपके जो खर्च जो है खर्च लक्ष पे हावी नहों जाए यह द्यां करना पड़े बहुत बार क्या होता है मालूम है तुचर गोल मालूम है मुझे विनंशल गोल भी सैट करके रख आइस का इलिक तुनी लोग बढ़ाते जाते इतनी बढ़ाते जाते बढ़ाते जाते कि कब वो ओर वेल्म हो जाता है अपने गोल को और वेल्म कर देते हैं अपने गोल को उपर हावी हो जाते और फिर बचना मुश्किल हो जाता है यह नहीं होना चाहिए तुमारा खर्च का जो प्लानिंग है वो तुमारे लक्ष के उपर हावी न हो जाए या पाए यह अपने को प्रिकॉस्टेंस हमेशा रखना है लाइफ ताम देखो मैं तो यह मानता हूं वो पॉलिसी तो लेना चाहिए लेकिन भविश्य में कभी भी वो पॉलिसी बंद भी नहीं करना चाहिए जब लेते समय अगर यह पॉइंट हमने उसके साथ में डिसकस किया है तो तो वो बार बा पॉइंट याद दिलाते जाओ आप सर नाइंथ पॉइंट मैंने बताया ता मालू मैं आपको सर जरह निकालो मैंने मुबाल में आपको शीट भेजी थी वह दस पॉइंट की नववा पॉइंट उसमें क्या था सर अब आप बोल रहे हो कि मेरे पास प्रिमियम भरने के से मनमर्जी से बचाओंगा वैसे नहीं कैसे बचाना पड़ेगा norm intro मैनर फोर लॉंग तर्म फिनांशल निड्स तुम्हारे भविश्य की निड़ को फुल्फिल करने के लिए उसको डिसिप्लिन मैनर में वहलाव एक समाउंट होना चाहिए रेगिलर होना चाहिए और विदाउट एनी ब्रेक होना चाहिए तो यह दस चीजे हैं इस आर दर टैन बेसिक स्टैप्स तुगेट स्मार्ट अबाउट यॉर मनी तुमारे पैसे के लिए तुम स्मार्ट कैसे हो सकते हो इस विश्य के उपर में मैंने अभी आपके साथ में डिसकॉस किया वाइट